हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। RASTRIYA MILITARY SCHOOL से रिक्रूटमेंट आई हुई है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, जो जानकारियां आपके सामने यहाँ पे है वो आप पहले आप देख लो, और अगर आपको लगता है कि ये जॉब आपके लिए सूटेबल है तो ही पूरी वीडियो देखिए। सबसे पहले इंटरव्यू जो है आपका दो दिनों का प्रोसेस है। इंटरव्यू में डे वन में क्या क्या होगा इन्होंने ये बातें लिख रखी है, और डे टू में क्या होगा इन्होंने ये बातें लिख रखी है। क्या क्या बातें हैं देखिए। डे वन में सबसे पहले ये सिक्योरिटी चेक की जाएगी कि आपके पास सारे सर्टिफिकेट हैं या नहीं है, मार्क्स जो आपने लाया है वो है या नहीं है, यहाँ सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। और यहाँ से देखिए, यहाँ से आप देख पाओगे सी ए स्पोर्ट्स या गेम वगैरह जो है उसकी सर्टिफिकेट है या नहीं, वो आपको यहाँ पे वेरीफाई कराना होगा। अगर है तो दिखाइए, नहीं है तो कोई बात नहीं। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर है, एडिशन की बात हो रही है, अगर है तो ठीक है, नहीं है तो भी काम आपका चल जाएगा। आगे देखिए प्रूफ ऑफ कैटेगरी, यानी कि अगर आप आरक्षण का लाभ लेना चाहते हो तो अगर आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हो या एसटी से या ओबीसी से, वो आपको वेरीफाई करके यहाँ पे दिखाना होगा, यानी कि सर्टिफिकेट पेश करना होगा। एनसीसी सर्टिफिकेट, अगर आपने एनसीसी में पार्टिसिपेशन करी है तो आप यहाँ पे दिखा सकते हो। The candidate will write self, देखिए अपने अप्रेजल यानी कि खुद के बारे में जो है सौ या डेढ़ सौ वर्ड में अपने बारे में, आपकी वीकनेस, आपने क्या अचीव किया है अपने लाइफ में, टीचिंग को लेकर आपके क्या पॉइंट ऑफ व्यू हैं, तो वो चीज़ें आपको यहाँ पे लिख देनी है। सेकेंड डे आपका क्या होगा, इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा और टीचिंग प्रैक्टिसेस कराई जाएगी, जिनका जो है शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट जो हो चुके हैं उन्हीं को यहाँ पे शामिल किया जाएगा। आगे देख लीजिए, देखिए पोस्टल वगैरह जो आप अप्लाई करोगे उसके लिए देखिए यहाँ पे इन्होंने लिख रखा है कि एप्लीकेशन के ऊपर में जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो कैपिटल लेटर में उसको लिख देना है आपको। समझ सपोज कर लेते हैं अगर आप मैथ्स या फिर हिंदी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो वो आपको कर देना है। एक और बात जो इंपॉर्टेंट है वो भी मैंने सोचा कि आपको बता दूं। देखिए एप्लीकेशन आप या तो हिंदी में भर सकते हो या फिर इंग्लिश में भर सकते हो। सौ रुपये अगर आप you are यानी कि जनरल कैटेगरी से हो, ओबीसी से हो या फिर ई एस एम कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको सौ रुपये का एक डिमांड ड्राफ्ट या फिर I P O बनवाना होगा। या फिर अगर आप एस सी या एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो पचास रुपये का आपको फिर से डिमांड ड्राफ्ट या I P O बनाना होगा। इस फॉर्म को ऑल ओवर इंडिया से कोई भी भर सकता है, I repeat कोई भी भर सकता है। एप्लीकेशन फॉर्म आपको देखिए इस वेबसाइट से मिल जाएगी जहां से मैंने ये पीडीएफ डाउनलोड करा है। RASTRIYA MILITARY SCHOOLS dot edu dot in पे आप जाकर सारी चीज़ों को खुद से देख सकते हो। अब देखिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बता देता हूँ डेट के बारे में। देखिए क्रूशियल डेट के बारे में इन्होंने लिख रखा है कि बयालीस दिनों का का टाइम आपके पास है कि आप इसे अप्लाई कर सकते हो। मैं तो बोलूँगा कि दो से तीन दिनों के अंदर फॉर्म को प्रिंट आउट कराना। ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मैं अवेलेबल करा दूंगा, प्रिंट आउट इस पीडीएफ का करा लें। उसके बाद अच्छे से पेन पे पेन से जो है इसे भर लें बिना ओवर राइटिंग के, और स्पीड पोस्ट कर दें और सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट आप बना लें। तीन से चार दिनों में ये काम आपको कर लेना चाहिए। अब देखिए पोस्ट क्या क्या आई हुई है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इंडियन गवर्नमेंट की है, याद रखना। सैलरी यहाँ से आप देख पाओगे लगभग पैंसठ से सत्तर अस्सी हज़ार के करीब आपकी सैलरी यहाँ पे बन जाएगी। यहाँ से देख लीजिए मैथमेटिक्स असिस्टेंट मास्टर की रिक्रूटमेंट आई हुई है, केमिस्ट्री की, कंप्यूटर साइंस की और हिंदी की। अब आप बोलोगे वेट वेट इसके लिए तो पीजी चाहिए होगा। नहीं, पीजी नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ बैचलर्स डिग्री से आपका काम चल जाएगा। बैचलर्स में मैथ या केमिस्ट्री या हिंदी से अगर आपने कर रखा है आप एलिजिबल हो जाओगे। प्रेफरेंस दी जाएगी, अगर पीजी वाला मिल रहा है तो वो उन्हें ले लेंगे, लेकिन अगर आपकी टीचिंग स्किल, आपकी पर्सनैलिटी अच्छी है तो फिर बैचलर्स से भी आपका काम चल जाएगा। आगे देख लीजिए इन्होंने डिज़ायरेबल में लिख रखा है कि पीजी होना चाहिए, अगर आपके पास टीचिंग एक्सपीरियंस है या फिर इंग्लिश में आप पढ़ाने में अच्छे हो, तो इन चीज़ों पे जो है सीटेट अगर आपने पास कर रखा है पेपर टू, तो यहाँ पे ये बातें लिख दी गई है। एज क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो तीस से अधिक नहीं होनी चाहिए। पाँच साल का जो एज रिलैक्सेशन है वो S C S T category को दिया जाएगा। यहाँ से देखिए ऑप्शन नंबर टू में आपको मिल जाएगा। थ्री इयर्स का एज रिलैक्सेशन जो है ओबीसी को मिलेगा और फिजिकली हैंडीकैप पीपल को जो है दस साल का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अब ये रिक्रूटमेंट कहाँ से आई है? डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, याद रखिएगा। असिस्टेंट मास्टर RASTRIYA MILITARY SCHOOL Bengaluru Karnataka से आई हुई है। आई रिपीट, कोई भी इसे अप्लाई कर सकता है, हर कोई जो है इसे जो है अप्लाई कर पाएगा। इस बात का खास ख्याल रखिएगा। वीडियो को आपने यहाँ तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.